सातों चक्रों से जुड़े शरीर के अंगों की जानकारी। Reiki healing करते समय कई बार हमारे सामने यह समस्या आती है कि हम शरीर के किस अंग को ठीक करने के लिए कौन से चक्र की healing करें। आइए जानते हैं किस चक्र की healing करने से कौन-कौन से अंग ठीक किए जा सकते हैं। क्राउन चक्र अर्थात सहस्त्रार चक्र से जुड़े अंग हैं ब्रेन यानी मस्तिष्क, स्कल यानी खोपड़ी और पिट्यूटरी ग्लैंड यानी पिट्यूटरी ग्रंथि। थर्ड आई चक्र अर्थात आज्ञा चक्र से जुड़े अंग हैं पीनियल ग्लैंड यानी पीनियल ग्रंथि, आईज यानी आंखें और साइनस। थ्रोट चक्र अर्थात विशुद्ध चक्र से जुड़े अंग हैं माउथ यानी मुंह, जॉ यानी जबड़ा, नेक यानी गर्दन, थायराइड ग्लैंड यानी थायराइड ग्रंथि, थ्रोट यानी गला और ईयर्स यानी कान। हार्ट चक्र अर्थात हृदय चक्र से जुड़े अंग हैं थाइमस ग्लैंड यानी थाइमस ग्रंथि, लंग्स यानी फेफड़े, हार्ट यानी हृदय, अपर बैक यानी ऊपरी पीठ और सर्कुलेटरी सिस्टम यानी परिसंचरण तंत्र। सोलर प्लेक्सस चक्र अर्थात मणिपुर चक्र से जुड़े अंग हैं स्टमक यानी पेट, स्प्लीन यानी तिल्ली, लिवर यानी जिगर, गॉल ब्लैडर यानी पित्ताशय, स्मॉल इंटेस्टाइन यानी छोटी आंत और पैनक्रियाज यानी अग्न्याशय। सेक्रल चक्र अर्थात स्वाधिष्ठान चक्र से जुड़े अंग हैं किडनीज यानी गुर्दे, एड्रिनल ग्लैंड्स यानी अधिवृक्क ग्रंथियां, स्किन यानी त्वचा, ओवरीज यानी अंडाशय और लार्ज इंटेस्टाइन यानी बड़ी आंत। रूट चक्र अर्थात मूलाधार चक्र से जुड़े अंग हैं टेस्टिस यानी वृषण, लेग्स यानी पैर, आर्म्स यानी बाहें, बोन्स यानी हड्डियां, एनस यानी गुदा और यूट्रस यानी गर्भाशय।